हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे bhindi ki vegyanik kheti के बारे में। यानी कि अगर आप किसान भाई bhindi ki kheti करने जा रहे हैं और वो भी किसान भाई अगर आप मई और जून में करने जा रहे हैं तो आप इसको किस ढंग से करें, कौन सी वैरायटी का चयन करें और खेत की तैयारी कैसे करें, इन सब की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। क्योंकि हमारे भारत में जो भिंडी की बुआई होती है वो के समय फरवरी और मार्च के महीने में अधिक होती है। इसके बाद में किसान जून और जुलाई के महीने में अधिक होती है। परंतु मई के महीने में अगर आप भिंडी की बुआई कर दें या जून के पहले हफ्ते में बुआई कर दें तो उसका के समय जो बाज़ार भाव है आपका भिंडी का, वो आपको काफ़ी अधिक देखने को मिलेगा, क्योंकि उस समय भिंडी काफ़ी कम आती है जब अगर हम लोग मई और जून वाली जो भिंडी जब हम लोग तैयार कर लेते हैं। इससे किसान भाइयों जो आपको प्रॉफिट मिलेगा काफ़ी अधिक देखने को मिलेगा। तो आप किस तरह से जो है अपनी bhindi ki kheti करें मई और जून के महीने में, इसके बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिलेगी। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हों तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलें। किसान में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आपको खेत की तैयारी कैसे करनी है। तकरीबन आपको तीन से चार जुताई जो है अपने खेत की अच्छे से कर लेनी है। उसमें से जो भी घास है वो आपको समय अच्छे से उसमें निकाल लेनी है। और उसके बाद में तकरीबन आपको तीन से चार ट्राली जो जो गोबर की सड़ी हुई खाद है यानी कि फार्म यार्ड मन्योर है एफ I am, वो आपको डालना है। और उसी में किसान आखिरी जुताई में जो है आपको एक बोरी डी ए पी यानी पचास किलो आपको डी ए पी लेना है और दस किलो जिंक लेना है और तीस किलो के समय आपको एम ओ पी यानी कि म्यूरेट ऑफ पोटाश लेकर के आखिरी जुताई कर देनी है। इसके बाद में किसान आपको बनाने हैं बेड, क्योंकि अगर आप जून के महीने में या मई के आखिरी सप्ताह में भिंडी की बुआई करने जा रहे हैं तो किसान आगे फिर बरसात का सीजन आता है, तो आपको क्या है कि भिंडी थोड़ा जो बोनी है आपको, जहाँ आपके समय आप मेड़े बना के या फिर किसान बेड बना के अगर आप बोते हैं तो इससे किसान भाइयों जो होगा, जो भी पानी जो बरसात का होगा वो आपके तने से संपर्क में सीधे नहीं आएगा, वो सीधा नालियों में होकर आपके खेत से बाहर चला जाएगा, जिससे आपकी भिंडी के भाइयों अच्छी रहेगी। यानी कि आपको जो भी किसान भिंडी की बुआई करनी है अच्छा उत्पादन के लिए, वो आपको बेड बना के जो है भिंडी की बुआई करनी है। अब बात आती है कि आप किस वैरायटी का चयन करें जिससे कि आपको उत्पादन अधिक देखने को मिले। तो किसान भाइयों इसमें आपको जो पहली किस्म मैं बताऊंगा वो है एडवांटा की राधिका। राधिका के सामने काफ़ी अच्छी भिंडी की किस्म है, क्योंकि इसका जो फल है काफ़ी मुलायम होता है, इस, इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो भी काफ़ी अधिक होती है। भिंडी की जो लंबाई है तकरीबन दस से बारह सेंटीमीटर रहती है और इसकी जो पहली तोड़ाई है किसान भाइयों वो आप पैंतालीस से पचास दिन के अंदर जो है कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे इसके फल हैं। इसके बाद में जो दूसरी भिंडी की किस्म है वो है किसान भाइयों माइको की माही अट्ठाईस। या भिंडी की किस्म भी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि इसकी जो सेल्फ लाइफ है काफ़ी अधिक होती है, यानी कि तुड़ाई के बाद में अगर आप भिंडी को रख भी देते हैं तो जल्दी ख़राब नहीं होती है।
और किसान भाई इसकी जो सबसे बड़ी पहचान होती है इस किस्म की, इसके जो पत्ते होते हैं वो हल्का किसान भाई कटे से होते हैं और फल की जो लंबाई है तकरीबन आठ से दस सेंटीमीटर तक की रहती है और फल इसका काफ़ी हरा भरा रहता है। टिलरिंग इसमें काफ़ी अच्छी किसान भाई तकरीबन तीन से चार कल्ले जो है नीचे से ये यानी शाखाएँ जो है नीचे से किसान भाई प्लांट के निकलती हैं। इसके बारे में जो अगली किस्म है भिंडी की, वो किस्म है एडवांटा की ही ए डी वी दो सौ सोलह है। यह किस्म भी काफ़ी अच्छी है क्योंकि भिंडी का जो कलर है काफ़ी अट्रैक्टिव रहता है और पौधे की जो लंबाई किसान भाई माध्यम रहती है। कुल मिला के किसान तीनों जो किस्में हैं काफ़ी अच्छी हैं, किसी एक का आपको चयन करके आप जो है अपना उत्पादन अच्छा ले सकते हैं। इसके बारे में बात आती है बीजोपचार की, तो अच्छा किसान भाइयों आपको जमाव लेने के लिए तकरीबन पहले तो आपको 24 घंटे जो है बीज को अच्छे से भिगो के रखना है पानी में। उसके बाद में आपको उसका अच्छे से बीजोपचार करना है। बीजोपचार के लिए तकरीबन आपको दो से ढाई ग्राम जो है कार्बेंडाजिम लेनी है और उसमें तकरीबन आपको एक जो किलो बीज होता है किसान भाई उसको आपको एक लीटर पानी में डाल के उसमें आपको ढाई ग्राम फंगीसाइड यानी कार्बेंडाजिम डाल के उसको तकरीबन आपको पाँच से छः घंटे जो है आपको ऐसे ही उसमें भिगोने देना है। और उसी में के समय आप जो है क्लोरोपाइरीफास तकरीबन डेढ़ एम एल भी डाल सकते हैं। और किसान में तकरीबन पाँच से छः घंटे अच्छे से भिगोने के बाद में आप उसको निकाल के किसी छायादार स्थान पर रख बीजों को रख दें, जहाँ से उसका पानी अच्छे से के समय सूख जाए। इसके बाद में आप इसकी जो बिजाई है, जो आपने के समय बेड बनाए हैं, उस पर आपको करनी है। बिजाई करते समय आपको के समय ये ध्यान रखना है कि आप जो बीज की गहराई है ज़मीन में वो तकरीबन के समय एक से दो सेंटीमीटर तक ही हो, यानी एक से दो सेंटीमीटर तक जो गहराई है आपको बीजों की रखनी, ज़्यादा गहराई में आपको बीज नहीं बोने हैं। और जब के समय आप बिजाई करें तो आ, आपको ये ध्यान देना है कि आपके जो मिट्टी है उसमें नमी अच्छी होनी चाहिए। और किसान भाई इसके साथ साथ बात आती है कि आपको कितना जो है स्पेस रखना है। तो किसान भाइयों जो आपका लाइन से लाइन का फासला है वो तकरीबन आपको 45 से 50 सेंटीमीटर तक रख सकते हैं। और पौधे से पौधे का जो फासला है ये किसान भाइयों आपकी वैरायटी पर निर्भर करता है कि उसका फैलाव कितना है। तकरीबन नॉर्मल जो हम लोग रखते हैं वो 15 से 18 सेंटीमीटर तक हम लोग जो है पौधे से पौधे की दूरी और 45 से 50 सेंटीमीटर तक के समय लाइन से लाइन का फासला रखते हैं। बुआई के तकरीबन के समय 10 से 15 दिन के बाद में हमें उसमें एन पी के जो उन्नीस उन्नीस आती है इसका स्प्रे करना चाहिए। तकरीबन एक किलोग्राम जो एन पी के उन्नीस उन्नीस आती है इसका हमें डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी मिला के एक एकड़ के ऊपर जो है स्प्रे करना चाहिए। और इसके बारे में तकरीबन बुआई के 25 दिन के बाद में आपको नाइट्रोजन यानी कि यूरिया का जो है उपयोग अपने खेत में करना चाहिए। तकरीबन 25 से 30 किलोग्राम आपको यूरिया लेनी है और उसी में तकरीबन जो है आपको ढाई सौ से 300 ग्राम सूक्ष्म पोषक तत्वों मिला के आपको अपने खेत का जो किसान में जहाँ जहाँ पौधे लगे हैं उसके जड़ क्षेत्र में आपको इसका उपयोग करना चाहिए। और जब किसान भाइयों आपके खेत में कहीं कहीं फूल दिखने लगे, यानी कि तकरीबन बुआई के 35 दिन के बाद में आपको जीरो बावन चौंतीस का जो है तकरीबन एक किलोग्राम जो है आपको एक एकड़ के ऊपर स्प्रे करना चाहिए, डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में मिला के। इससे आपके जो फूल हैं किसान भाइयों लगातार बने रहेंगे और काफ़ी अच्छे किसान भाइयों जो फलों की क्वालिटी है वो भी किसान निखर के सामने आती है। और इसके बारे में जब किसान भाइयों आपकी भिंडी का जो बुआई को तकरीबन 45 से 50 दिन हो जाएं और उसमें अच्छे फूल बने और अच्छे फल बने, तो इसके लिए किसान भाइयों आपको दोबारा फिर जो है जीरो बावन चौंतीस का आपको यानी पोटेशियम जिसमें होता है, इसके साथ साथ फास्फोरस भी होता है, तो इसका किसान भाइयों आपको दोबारा फिर से एक बार स्प्रे करना चाहिए। इसके बारे में बात करते हैं हम लोग रोग और कीट नियंत्रण के बारे में। तो किसान भाइयों अच्छा उत्पादन लेने के लिए जो है आपको समय समय पे अपने खेत में जो है फंगिसाइड का स्प्रे करना चाहिए, क्योंकि फंगस से काफ़ी ज़्यादा जो रोग हैं हमारे भिंडी के खेत में देखने को मिलते हैं। तो इसके लिए आपको जो है हर 10 से 15 दिन के अंतराल पे आपको एक अच्छे फंगिसाइड का स्प्रे करना चाहिए। तो इसके लिए जो है आप थियोफ्लेमिथाइल जो 70% वेटेबल पाउडर वाली आती है या कार्बनडाजिम, इसका तकरीबन दो से ढाई ग्राम जो दवा है आपको एक लीटर में मिला के इसका जो स्प्रे है आपको अच्छे से हर दस से पंद्रह दिन के अंतराल पे आपको अपनी फसल पे करना चाहिए। और जहाँ के समय आपको कीटों का भी आक्रमण देखने को अगर मिलता है, यानी कि काफ़ी जो है फल छेदक का आक्रमण जो है भिंडी की फसल में देखने को मिलता है, तो इसकी रोकथाम के लिए जो है आप इमामेक्टिन बेंजोएट तकरीबन 100 ग्राम जो है आपको डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में मिला के खड़ी फसल के ऊपर आप इसका जो है स्प्रे कर सकते हैं। इसका भी काफ़ी अच्छा जो है जो रिजल्ट देखने को मिलता है। तो ये थी कुछ जानकारी, अगर आपको पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।